आज हम इस वीडियो में Current Affairs से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, जो कि एसएससी, सीजीएल, यूपीएससी, बीपीएससी या फिर अदर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो आइए हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, यूपीआई लाइट भुगतान लेन देन की ऊपरी सीमा क्या है? तो वह दो सौ रुपये है, यानी कि यूपीआई लाइट से हम दो सौ रुपये तक का अधिकतम भुगतान हम कर सकते हैं। हर साल अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, जिसको हम लोग इंग्लिश में international day of sign languages कहते हैं, कब मनाया जाता है? तो international day of sign languages तेईस सितंबर को मनाया जाता है। तीन नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रहा किगाली संशोधन किस कार्रवाई से संबंधित है? तो किगाली संशोधन हाइड्रोफ्लोरोकार्बन की कमी से किगाली संशोधन संबंधित है। यह क्वेश्चन Current Affairs के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। आगे चार नंबर का क्वेश्चन, हाल ही में खबरों में रहा मून लाइटनिंग किस क्षेत्र से संबंधित है? तो मून लाइटनिंग रोजगार के क्षेत्र से संबंधित है। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही में स्वदेश दर्शन योजना किस केंद्रीय मंत्रालय की पहल है? यानी कि स्वदेश दर्शन जो है किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा इसका देखरेख होता है? तो वह पर्यटन मंत्रालय के द्वारा इस योजना को देखरेख होता है। आगे छः नंबर का क्वेश्चन, कौन सा केंद्रीय मंत्रालय क्रिमिनल प्रोसीड्यूर आइडेंटिफिकेशन बिल से जुड़ा है? तो वह गृह मंत्रालय से जुड़ा है। सात नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही में एशियाई विकास आउटलुक अपडेट के अनुसार भारत की अर्थव्यवस्था के लिए 2022-23 के विकास का अनुमान कितना है? तो वह सेवन पॉइंट जीरो परसेंट है। आठ नंबर का क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन का आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो आठ नंबर का क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के वित्त मंत्री कौन है? अब हम लोग Current Affairs से जुड़े पार्ट टू से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में जानेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय शहर राष्ट्रीय रक्षा एमएसएमई सम्मेलन और प्रदर्शनी का मेजबान है? तो उस शहर का नाम है कोटा। दो नंबर का क्वेश्चन है, यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2022 का विजेता कौन है? तो उनका नाम है कार्लोस अल्काराजू। तीन नंबर का क्वेश्चन है, किस भारतीय सशस्त्र बल ने पर्वत प्रहार अभ्यास आयोजित किया है? तो उनका नाम है भारतीय सेना। भारतीय सेना ने पर्वत प्रहार का अभ्यास आयोजित किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है चार नंबर, अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ विश्व डेयरी शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ विश्व डेयरी शिखर सम्मेलन योजना 2022 में ग्रेटर नोएडा में आयोजित किया गया है। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क, जिसको हम लोग शॉर्ट में आईपीईएफ कहते हैं, के किस स्तंभ से हाथ खींच लिया है? तो वह व्यापार स्तंभ से हाथ खींच लिया है। छः नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार के नए प्रमुख कौन है? तो उनका नाम है वॉल्कर तुर्क। सात नंबर का क्वेश्चन है, भारत और जापान की टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता की मेजबानी की है, तो उसका नाम है टोक्यो। नीचे है आठ नंबर का क्वेश्चन, वर्तमान में भारतीय वायुसेना के अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। और वीडियो आप लोग को देखने में अच्छा लग रहा है तो कृपया आप लोग एक लाइक करें। साथ ही जो व्यक्ति गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह Current Affairs बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Current Affairs से जुड़े पार्ट थर्ड में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो पहला क्वेश्चन है, गैर पारंपरिक आजीविका में लड़कियों के कौशल को किस प्रमुख योजना में शामिल किया गया है? तो उस योजना का नाम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। दो नंबर का क्वेश्चन है, कौन सा केंद्रीय मंत्रालय one nation one grid one frequency and one national load dispatch centre से जुड़ा है? तो उस केंद्रीय मंत्रालय का नाम है विद्युत मंत्रालय। तीन नंबर का क्वेश्चन है, पीएम डिवाइन योजना जो हाल ही में खबरों में रही है, किस क्षेत्र के विकास के उद्देश्य से संबंधित है? तो वह उत्तर पूर्व क्षेत्र से यह जुड़ा हुआ योजना है, पीएम डिवाइन योजना। चार नंबर का क्वेश्चन है, द ट्रिपिंग जोन के साक्ष्य किस देश में खोजे गए हैं? तो उस देश का नाम है मालदीव। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही के आंकड़ों के अनुसार भारत में सीपीआई आधारित खुदरा मुद्रा स्फीति कितनी दर्ज की गई है? तो उसका जो आंकड़ा है वह सेवन पॉइंट फोर वन है। Next question six number, Bharat के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। इस तरह इस वीडियो में मैंने Current Affairs से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में मैंने बताया है। वीडियो आप लोग को देखने में अच्छा लगा तो कृपया एक लाइक करें। साथ ही जिन व्यक्तियों का एग्जाम है उनके लिए यह वीडियो तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।